लोकसभा चुनाव को लेकर बिगुल बज चुका है। बिजनौर जनपद की अगर हम बात करें तो बिजनौर जनपद पर दो लोकसभाएं सीट है, एक नगीना सुरक्षित, दूसरा बिजनौर। बिजनौर सीट की अगर हम बात करें और युवाओं की बात ना हो तो एकदम बेमानी सा लगता है। कहीं ना कहीं इस चुनाव में युवा जहां बढ़ चढ़कर वोट करेंगे तो वहीं युवा से जानेंगे कि बिजनौर समान सीट पर किस मुद्दों को लेकर अब की बार वो वोट करेंगे। मुद्दे बहुत हैं, लेकिन हम युवाओं से ही जानेंगे कि ऐसे क्या मुद्दे होंगे जिनको लेकर अब की बार वो वोट करेंगे। क्या नाम है आपका?
कौशल चौधरी।
कौशल चौधरी, ऐसे क्या मुद्दे हैं जिनको लेकर आप वोट करेंगे? युवा भी हैं साथ है।
राष्ट्र हित में वोट करेंगे। सरकार कार्य अच्छा कर रही है, विकास काफ़ी किया है, सड़कों पे भी विकास किया है, बिजली पे भी सुधार हुआ है और किसान को भी बहुत लाभ हुआ है।
अच्छा कौशल जी, अगर हम बात करें तो इससे पहले आरएलडी का गठबंधन विधानसभा के चुनाव में समाजवादी के साथ था, अब जो है BJP के साथ जो है आरएलडी का गठबंधन हो गया है, तो जाट इसको किस तरीके से लेंगे?
जाट इसे अच्छी तरह ले रहे हैं, फ़ायदा हो रहा है इससे, आरएलडी को भी और BJP को भी, दोनों को फ़ायदा हो रहा है इससे। और आरएलडी दो सीट मिली है, दोनों सीट जीतेगी और मोदी जी को चार सौ पार ले जाने का काम करेगी।
कुल मिलाकर जो है युवाओं का साफ तौर से कहना है कि विकास के मुद्दे हैं। साथ ही साथ हम आपको बता दें कि बिजनौर जनपद में फर्स्ट चरण में चुनाव है, जहां पे 19 तारीख को जो है 19 अप्रैल को मतदाता अपने मतदान का प्रयोग करेगा। वहीं कल 20 से लेकर 27 मार्च तक जो है नामांकन की प्रक्रिया भी शुरू हो रही है। तो चुनाव में कोई ज़्यादा समय नहीं रह गया। इसको लेकर हमारे साथ और भी युवा हैं जिनसे हम बात करेंगे कि ऐसे क्या मुद्दे हैं। क्या नाम है सर आपका?
कपिल कुमार।
क्या मुद्दे होंगे अब की बार चुनाव में?
देखिए, मैं तो ये कहना चाहूँगा कि मेरे पार्टी कोई नहीं, जो अपने काम आएगी हमारे लिए तो वो पार्टी है। इस टाइम पे जो BJP चल रही है वो अच्छी चल रही है, उसमें जो भी काम किए हैं सही किए हैं और मेरा पक्ष भी उधर ही जाता है, क्योंकि मेरे मेरे मतलब मेरे जो पर्सनल भी काम है या जो भी अच्छे काम हुए हैं वो BJP के रहते अच्छे हुए हैं। तो मेरा पक्ष तो उधर ही है कि BJP ने जो भी किया है ठीक किया है।
अच्छा, कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो नौजवानों का साफ तौर से कहना है कि जहां पे केंद्र में BJP की सरकार है, वहीं UTTAR PRADESH में भी BJP की सरकार है। और अभी हाल फिलहाल में जो है पुलिस का जो पेपर था वो लीक हुआ था, अन्य पेपर को भी लेकर जो है रद्द किया गया, तो इसको युवा किस तरीके से देख रहा है?
देखो, देख रहा है उसके लिए उन्होंने कुछ ना कुछ संशोधन तो जो किया होगा, नेक्स्ट डेट भी दी है उसकी कि एग्ज़ाम अगर लीक हुआ है तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो कमी रही होगी, उसके लिए उन्होंने अगली डेट दी है। एग्ज़ाम होगा तो ज़रूर, अब नहीं तो कुछ टाइम के बाद होगा। तो यही कहना होगा इस बारे में तो एग्ज़ाम का।
देखिए, युवाओं का साफ तौर से कहना है कि जो बेरोजगारी है उसको भी देखते हुए युवा अब की बार वोट करेगा। वो चाहे परीक्षा का मामला हो, चाहे अन्य कोई मामला है, युवा खुश तो ज़रूर है, लेकिन कहीं कहीं उसे तकलीफ है। जो पेपर लीक हो रहे हैं वो भी चुनाव में कहीं ना कहीं प्रभाव डालेंगे। और भी लोग हैं हमारे साथ, उनसे बात करेंगे। क्या नाम है भाई साहब?
अमित विश्वकर्मा, बहुजन समाज पार्टी।
अमित जी, आपको क्या लगता है अब की बार चुनाव कैसा रहेगा?
जो बहुजन की बात करेगा वही देश पे राज करेगा। मैं जो बहुजन की बात करेगा वही देश पे राज करेगा। मैं केवल अपने BJP के जो साथी हमारे अगर यहाँ हों, मैं केवल उनसे ये पूछना चाहता हूँ, क्योंकि बात हम कर रहे हैं अपने ज़िले की। ज़िले की कार्यकारिणी में एक मुझे एक जो हमारे प्रधानमंत्री जी मंच पे खड़े होके दलित ओबीसी की बात करते हैं, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक दलित जो कि हरिजन समाज से आता है, कार्यकारिणी में एक मुझे नाम बता दें। यहाँ पर जो भी BJP के सपोर्टर खड़े हैं या जो BJP की बात कर रहे हैं, तो वो मुझे बता दें कि एक भी ज़िले में कार्यकारिणी में क्यों उन्हें आज तक दलित चेहरा नहीं मिला। दूसरी बात, एक भी ज़िले में ओबीसी चेहरा क्यों नहीं मिला। आप जब तक बहुजन की बात नहीं करेंगे, जब तक ओबीसी की बात नहीं करेंगे, आप देश पर राज नहीं कर सकते। रही बात युवाओं की, मैं भी आपकी बात सुन रहा था। युवाओं के लिए बताइए क्या किया जा रहा है। एक आप टीवी पे ऐड चलते हैं कि आप यहाँ स्टार्टअप के लिए लोन लीजिए, ये कर लीजिए। आप जाएं कभी बैंक में, मैं आपके साथ चलूँगा। आप किसी भी बैंक के मैनेजर से स्टार्टअप के लिए या किसी भी अपना कोई भी कारोबार शुरू करने के लिए लोन की बात करें, गारंटी ले रहे हैं ना मोदी जी, तो हमसे जो मैनेजर हैं वो ये कहते हैं कि क्या मोदी जी आके हम आपकी किस्त देंगे? तो कैसे स्टार्टअप होगा बताइए? टीवी पे खड़े होने से स्टार्टअप नहीं होता। आप ज़मीन पे उतरिए ना, ज़मीन पे उतर के बात कीजिए। आप ज़मीन पे तो आप हैं नहीं, आपके नेता गाड़ियों से नीचे उतर के बात नहीं करते कभी, केवल हुटर बजाएंगे और निकल जाएंगे। ना ओबीसी की बात करते हैं, ना दलित की बात करते हैं, ना ही जो सड़क पे पैदल चलने वाले रिक्शा वाले हैं उनकी बात करते। आप राशन बांट रहे हैं, लेकिन राशन घर पे ले जाके एक गरीब आदमी बनाएगा कहाँ पे? आपका तो जो आपका जो सिलेंडर है वो भी ग्यारह सौ रुपये का आता है, दो सौ रुपये का आप अनाज तो फ्री दे रहे, लेकिन ग्यारह सौ रुपये का सिलेंडर कहाँ से आएगा गरीब के पास? क्यों मजाक उड़ा रहे गरीबों की?
युवाओं का साफ तौर से कहना है कि जो सरकार द्वारा जो योजनाएं चला चलाई जा रही हैं उसको भी लेकर जो है युवाओं में नाराज़गी है। कुल मिलाकर हम बात करें तो विकास का मुद्दा, सड़क का मुद्दा, पानी का मुद्दा और साथ ही साथ जो है सरकार द्वारा जो चलाई जा रही योजनाएं हैं उन मुद्दों को लेकर भी युवा अब की बार वोट देगा। हम आपको बता दें कि बिजनौर लोकसभा से अब की बार BJP ने चंदन चौहान को आरएलडी से अपना प्रत्याशी बनाया है। साथ ही साथ समाजवादी ने जो है यशवीर को बनाया है, तो वहीं BSP ने विजेंद्र सिंह को अपना प्रत्याशी बनाकर चुनावी मैदान में उतारा है। इन तीनों प्रत्याशियों को लेकर युवाओं की क्या राय है, हम एक बार जानेंगे। सर, जैसे कि चंदन चौहान यहाँ आरएलडी से हैं और समाजवादी से आपके यशवीर सिंह हैं और BSP से चौधरी विजेंद्र सिंह हैं, ये दोनों प्रत्याशी बाहर के हैं, क्या इसको लेकर भी जो युवा वोट करेगा तो क्या मुद्दे होंगे कि मतलब स्थानीय प्रत्याशी होना चाहिए कि जैसे बाहर के दो प्रत्याशी हैं, इसको लेकर आपका क्या कहना है?
मुझे ये लगता है कि स्थानीय प्रत्याशी की तो कोई ऐसी बात होनी नहीं चाहिए।
हमारा विज़न ये होना चाहिए कि कार्य किस दिशा में हो रहा है। अब बहुत से लोग ये लाते हैं भैया मुद्दा कि भारी प्रत्याशी है या बाहर से आ गए हैं, ऐसा मैं समझता हूँ ऐसा तो कुछ नहीं है। काम कहाँ पे होने वाला है ये देखने की आवश्यकता है। मान लीजिए चंदन चौहान जी आए हैं, आरएलडी कोई सीट मिली है भाजपा के साथ गठबंधन में, तो चंदन चौहान जी को लाए हैं। उनका पारिवारिक बैकग्राउंड भी पहले यहीं अपनी बिजनौर लोकसभा से ही उनके पिताजी स्वर्गीय संजय चौहान जी सांसद रहे हैं यहाँ से। अच्छा काम उन्होंने उस समय किया है और अपेक्षाएं भी वो कह भी रहे हैं इस बात को कि मेरे भाई बिजनौर के लोकसभा के लोगों ने मेरे पिताजी को जिताया, उन्होंने यहाँ काम किया, मैं भी आप आपकी अपेक्षाओं पे, आकांक्षाओं पे, आपके कार्यों में खरा उतरने का प्रयास करूँगा। तो मैं समझता हूँ भारी मुद्दा तो कोई मैं विशेष ऐसा समझता नहीं हूँ इस समय, ऐसा है नहीं। बाकी सब लोग प्रयास कर रहे हैं, अच्छा है।
कुल मिलाकर अगर बात करें तो जो है BJP की जो योजनाएं हैं उनको लेकर भी युवा वोट देने की ज़रूर बात कर रहा है, लेकिन कहीं कहीं ना कहीं जो सड़क है, पानी है, बिजली, जो आम चीज़ें हैं वो वो अब की बार जो है चुनाव में हावी दिख रही हैं। वहीं हम एक सवाल है हमारे जहन में जिसको लेकर हम फिर युवा से बात करेंगे। इस लोकसभा चुनाव में जो वोटर है वो बटे ना, इसके लिए युवा क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, बांटने वाली और छांटने वाली राजनीति कभी बहुजन समाज पार्टी करती ही नहीं है। बहुजन समाज पार्टी हमेशा सभी को साथ लेके चलने की बात करती है। अब आज की सरकार केवल बांटने और छांटने के अलावा कुछ नहीं करती। हिंदुत्व के नाम पे वोट लेती है, धर्म, धार्मिक आस्था के नाम पर बांटती है। उसके अलावा अगर आप सड़क पे उतरें, काम के मामले में बिल्कुल भी नहीं है। मैं अपने भाई जो बात कर रहे थे अभी, आरएलडी की बात कर रहे थे, मोदी जी कहते हैं अब की बार 400 पार और BJP 370 लाएगी। तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि अगर इतने विश्वास के साथ मोदी जी कहते हैं कि 370 BJP की आएगी, तो गठबंधन की ज़रूरत क्या थी इन्हें? इन्होंने क्यों आरएलडी के कंधे पे रख के बंदूक चला रहे? मैं बताता हूँ, ये जानते हैं पहले से ही कि बिजनौर की और नगीना की सीट इनकी निकल नहीं रही है, इसीलिए इन्होंने आरएलडी को मोहरा बना दिया। इतना विश्वास है मोदी जी तो आते ना आप बिजनौर में, अपना कोई कैंडिडेट देते ना बिजनौर में, फिर आपको युवा जवाब देता। युवा के लिए आइए मोदी जी, मैं तो केवल ये कह रहा हूँ, टीवी पे भाषण देने से कुछ नहीं होता, आप ज़मीन पे उतरिए, अपने नेताओं को ज़मीन पे उतारने का काम कीजिए आप।
बहरहाल युवाओं का साफ तौर से कहना है अब की बार जो बिजनौर ज़िले में 19 अप्रैल को मतदान होगा और मतदाता अपने मतदान का अधिकार का प्रयोग करने के लिए निकलेगा तो कई ऐसे ढेर सारे मुद्दे हैं जिनको ध्यान में रखते हुए वो वोट करेगा। वो चाहे धर्म की बात हो और चाहे बेरोजगारी की बात हो, चाहे महंगाई की बात हो, कई ऐसे ढेर सारे मुद्दे हैं जिनको लेकर युवा मतदाता अब की बार लोकसभा चुनाव में अपने मताधिकार का प्रयोग करके लोकसभा में यहां से सांसद को पहुंचाने का काम करेगा। रोहित त्रिपाठी, Bharat Samachar, बिजनौर।